Hello viewers, welcome back to my channel. आज का हमारा ब्लॉग होने वाला है इस ब्यूटीफुल से hairband का। तो चलिए हम अपना ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लेंगे ये रिबन। तो देखिए ये एक इंच वाला रिबन आता है ना, वो है। और मैं इसकी आपको लंबाई बता देती हूँ कि मैंने इसकी लंबाई कितनी रखी है। तो देखिए हम इसकी लंबाई मेज़र कर लेते हैं। इसकी जो लंबाई रखी है वो मैंने फोर्टी इंच रखी है। ओके, तो आप इतनी लंबाई का एक रिबन ले लीजिए। अब हम क्या करेंगे, कैंडल लेके जो इसके एंड है ना उसको सेट कर लेंगे ताकि इसमें से धागे वगैरह ना निकले। आप इसको किसी भी एक एंड से पकड़ लेंगे और सुई में से धागा डाल लेंगे और इसमें टाके लगाना शुरू करेंगे। हम इसमें एवरेज टाके लगाएंगे, ना ज़्यादा बड़े ना ज़्यादा छोटे, आप अपने अकॉर्डिंग लगा लीजिए। देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, अगर आपको देख सकते हैं तो देखिए ऐसे हम टाके इसमें फटाफट सारे टाके लगा लेंगे। मैंने यहाँ पे जो रिबन यूज़ किया है वो नॉर्मल जो हम बालों में लगाने के लिए यूज़ करते हैं वही वाला रिबन है। ज़्यादा जो थिक वाले आते हैं वो नहीं है, नॉर्मल रिबन है, किसी भी दुकान पे इजीली अवेलेबल हो जाता है। मैंने इसे ब्लैक और वाइट कलर में बनाया है, आप अपने अकॉर्डिंग इसे किसी भी कलर में बना सकते हैं। तो इस तरीके से हम इसे फटाफट सारे टाके लगा लेंगे। तो देखिए इस तरीके से मैंने इसमें सारे टाके लगा लिए हैं। अब इसका जो एक एंड है ना, वहाँ से इसे धागे को निकालेंगे। ओके, अब क्या करेंगे, रिबन को आपको एकदम सीधा करते हुए चलना है, क्योंकि जब हम इसमें टाके लगाते हैं और फिर एकदम हम रिबन को खींचते हैं ना, तो रिबन ना बीच में ट्विस्ट हो जाता है। तो इस बात का ध्यान रखना है आपको कि रिबन ट्विस्ट ना हो, जो सारा हमारा रिबन है वो एक ही डायरेक्शन में चले। तो इस तरीके से आप दोनों हाथों से पकड़ के रिबन का जो डायरेक्शन है उसे बिल्कुल सही कर लें, नहीं तो क्या होगा, रिबन अगर ट्विस्ट हो जाएगा तो जो हमारा फ्लावर है वो अच्छा नहीं बनेगा। ठीक, ये मैंने इसे पूरा इकट्ठा कर लिया है। अब क्या करेंगे, इसके जो दोनों एंड है ना उन्हें हम गठान लगा लेंगे दोनों एंडों पर। आप अच्छे से गठान लगाइएगा ताकि वो खुले ना, थोड़ा टाइटली। तो इस तरीके से मैं इसमें फटाफट गठान लगा लूँगी। अब जो एक्स्ट्रा में हमारा धागा बचा हुआ है इसे हम काट के अलग कर देंगे और इस फ्लावर को थोड़ा सा हम सेट कर देंगे। तो देखिए ये फ्लावर ना ब्लैक, ऐसे ही मैंने वाइट भी पूरा बना के रेडी कर लिया है। तो इस तरीके से मैंने पांच वाइट और चार ब्लैक फ्लावर बना है। वाइट की भी वही लंबाई चौड़ाई है जो ब्लैक की है, सेम। ओके, अब हम क्या करेंगे, ये hairband लेंगे। तो देखिए इसकी जो विड्थ है ना वो पॉइंट एट इंच है। अगर आपके पास एक इंच वाला हो तो आप वो भी ले लीजिएगा। ओके, अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर ग्लू लगाएंगे। मैंने यहाँ पे बी सिक्स थाउजेंड ग्लू का यूज़ किया है। ओके, अब हम रिबन लेंगे। देखिए इसका एंड है ना मैंने पहले ही सेट करके रख लिया है, तो आप भी सेट कर लीजिए ताकि धागे वगैरह ना निकले। यहाँ पे जो मैं रिबन यूज़ कर रही हूँ वो एक इंच वाला वाइट रिबन है। अगर आपके पास ये ना हो तो आप हाफ इंच वाला भी रिबन यूज़ कर सकते हैं, बट इस बात का ध्यान रखिएगा कि फ्लावर बनाने के लिए आप एक इंच वाला ही रिबन यूज़ करें। ओके, अब ऐसे ही हम क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा सा ग्लू लगाते जाएंगे और इसे चिपकाते जाएंगे। मैंने यहाँ पे बी सिक्स थाउजेंड का यूज़ किया है। अगर आपके पास ये ना है नहीं है तो आप क्या करिएगा, ग्लू गन की हेल्प से भी इसे चिपका सकते हैं। थोड़ा थोड़ा सा ग्लू लगाते जाइएगा और चिपकाते जाइएगा। अब मैं फटाफट जो ये hairband है इसके ऊपर सारे रिबन को रैप कर दूंगी। तो देखिए इस तरीके से मैंने इसके ऊपर ये रैप कर दिया। अब जो एक्स्ट्रा में रिबन है ना उसे काट के अलग कर देंगे, ओके। और जो इसका एंड है ना इसे भी हम पूरा सेट कर लेंगे। देखिए इसमें मेरा थोड़ा आग लग गई थी तो आप केयरफुली कीजिएगा, ओके। और ग्लू लगा के इसे अच्छे से फिक्स कर लेंगे। एंड पे आप अच्छे से फिक्स करिएगा क्योंकि हमारा जो रिबन है वो यहीं से खुलना स्टार्ट होता है। तो मैं इसमें थोड़ा सा एक्स्ट्रा ग्लू लगा के इसे पूरा फिक्स कर दूँगी। तो देखिए इस तरीके से मैंने इसे पूरा फिक्स कर दिया है। ये हमारा पूरा बेस बन के रेडी हो चुका है, ओके। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे ग्लू लगाएंगे। यहाँ पे मैं ग्लू गन का यूज़ करूँगी और ये फ्लावर लेंगे और इन्हें चिपकाएंगे, ओके। मैं यहाँ पे पहले ब्लैक फ्लावर से स्टार्ट कर रही हूँ, आप चाहें तो वाइट से भी कर सकते हैं, उसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ठीक, पहले हम ग्लू लगाएंगे। आप ग्लू थोड़ी सफिशिएंट क्वांटिटी में और थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा लगाइएगा ताकि जो हमारे फ्लावर वगैरह हैं वो ना निकले, ओके। तो इस तरीके से हम ग्लू लगाते जाएंगे और इन फ्लावर को चिपकाते जाएंगे। मैंने ये ब्लैक एंड वाइट बनाया है, अगर आप चाहें तो इसमें जो सारे फ्लावर हैं वो सारे अलग अलग कलर के ले सकते हैं, उससे भी ये काफ़ी प्रिटी लगता है। इस तरीके से हम फटाफट सारे जो फ्लावर हैं ना चिपका लेंगे। तो देखिए लास्ट में है हमारा ये वाइट फ्लावर चिपका लेंगे। देखिए ये इसका कुछ लुक है और ये एक्स्ट्रा में हमारा फूल बच गया तो इसे अलग कर देंगे और इसे डेकोरेट करने के लिए कुंदन लेंगे। देखिए ये कुंदन है, आप चाहे तो लगाएं चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे ग्लू लगाते जाएंगे और इस कुंदन को है ना चिपकाते जाएंगे। अगर आपके पास ये कुंदन ना हो तो आप मोती भी ले सकते हैं और अगर आप दोनों ना करें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। पर ये कुंदन लगाने से इसका जो लुक है वो बहुत अच्छा आता है। आप चाहें तो इसे भी सिक्स थाउजेंड की हेल्प से भी चिपका सकते हैं, पर मैं इसे ग्लू से ही चिपका लूँगी, ये ग्लू गन वाले। तो मैं फटाफट ये सारे कुंदनों को लगा लूँगी। तो देखिए इस तरीके से हमारा प्रिटी सा है और यूनिक hairband बन के तैयार है। अगर ब्लॉग पसंद आया तो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you for watching my channel.